वेल्कम बेक्ट तो दे चैनल तो स्टार्ट करते हैं नया लेक्चर और एक नया आर्टिकल रेंज ओफ रैशनल फंक्शन्स ठीक है तो इसमें टाइप वन होता है लीनियर अपॉन लीनियर का ठीक है इस टाइप का y is equal to ax plus b upon cx plus d ठीक है where x is real ठीक है basically range क्या होता है collection of y मतलब आप x real इसमें put करते आएंगे करते आएंगे आपको y obtain होता जाएगा और वही set of values of y को बोला जाता है range ठीक है तब किसी ने मुझसे पूछा क्या मैं इस पे सारे real x रख सकता हूं तो मैंने बोला हां रख तो सकता हूं लेकिन शायद इस पे गड़ बढ़ हो जाएगा ठीक है अगर मैंने minus d by c रख दिया x तो denominator 0 बन जाएगा ना तो हम यह नहीं रख सकते हैं ठीक है तो x सब रियल तो हम रख सकते हैं लेकिन minus d by c नहीं रख सकते हैं ठीक है इसी को बोलते है domain कि क्या-क्या input आप रख सकते हैं ठीक है एक example देखते हैं जैसे मान लो y मैंने मान लिया कुछ भी जैसे 2x plus 5 upon कुछ मान लो x plus 1 ठीक है तो अब इसमें मैं क्या-क्या रख सकता हूँ x सब रख सकता हूँ लेकिन minus 1 नहीं रख सकता ठीक है अच्छा कल को मैं पूछू अगर मैं x 0 रख हूँ तो y क्या मिलेगा बहुत आसान है y 5 मिलेगा x 0 रख दो ठीक है लेकिन अब ऐसा कोई पूछता नहीं है क्योंकि यह तो बहुत आसान है अगर मैं तुमको बोलू y is equal to three के लिए x क्या मिलेगा तब तुमारा क्या जवाब होगा तब x 2 होगा है हम अंग है तो मैंने क्या किया कि जब मुझ से लोग उल्टा ही पूचते हैं तो मैं क्या करता हूँ ना x निकाल ही देता हूँ ना y के तरम्स में है है तो अगर मैं इसमें y का value x के तरम्स में तो वो कैसा आएगा जैसे इसको ऐसा लिख सकते हम ना xy plus y is equal to 2x plus 5 तो तो तुम्हें पस x आजाएगा जित्ता 5 minus y upon y minus 2 है ना यह x आगया ठीक है similarly इसमें जब तुम solve करोगे तो इसमें x क्या आएगा यह आजाएगा ठीक है डारेक्ट लिख दिया x यह आ गया ठीक है अच्छा तो अब मैंने क्या बोला था कि y क्या होता है collection of collection of y is called range है ना ऐसा बोला था मैंने अब तुम ध्यान से इसमें देखो कि देखो इसमें मैंने x 0 रखा तो y 5 आया तो क्या मैं कह सकता हूं कि अगर मैं यहां पर यह पांच रखूंगा तो y 3 मिलेगा पुट करके देखो 9 बटा 3 आयगा तो जब x को मैंने 2 रखा तो y 3 आया तो क्या मैं कह सकता हूं कि अगर मैं y को यहां पर 3 रखूंगा तो x 2 मिलेगा कह सकता हूं कि वह वहीं से डराई हो रहा है तो इसका क्या मतलब है कि जैसे जैसे मैं x पूट कर रहा हूं मुझे real y मिल रहे है इसका क्या मतलब है देखो न वाई तो रेंज आ तो इस इसमें देखो इस में कि मैं य रखता गया रखता गया रखता गया ठीक है और मुझे x मिलते गए तो मैंने y 1 रखा मुझे x1 मिला y2 मैंने रखा मैंने मुझे x2 मिला ऐसे में बहुत सारे y रखता गया ठीक है क्या मैं y2 रख सकता हूं इसमें अगर मैंने y2 रख दिया कि तो x तो कुछ मतलब x तो कुछ आएगा ही नहीं ना कुछ नॉंसेंस आजाएगा एक्स है ना इसका क्या मतलब है कि कि y2 नहीं हो सकता क्योंकि y अगर 2 हो सकता था अगर y is equal to 2 होता तो हमें कोई real x मिलता ना ऐसा कोई x exist लिए जिसके लिए y2 हो तो इसका क्या मतलब है y seems हो सकता है लेकिन 2 नहीं हो सकता था अगर इसका range को इंग को अगर मुझे पूछे तो मैं बोल दूंगा y all real values है लेकिन 2 नहीं है है ना basically मैं क्या बोल रहा हूँ इसमें मैं y रखता गया ठीक है मुझे x मिलते गए मिलते गए क्या अगर मैंने y को 2 रख दिया तो मुझे x नहीं मिला x नहीं मिला मतलब ऐसा कोई x exist नहीं करता जिसको मैं रख हूँ और y मुझे 2 मिल जाए इसका मतलब y 2 exist नहीं कर सकता तो इसका रेंज आप ऐसे याद कर सकते हैं similarly इसमें आप देखें तो y क्या नहीं हो सकता real सारे values ले सकता है लेकिन a by c नहीं ले सकता तो linear upon linear का जो range होता है वो याद करना बेहाद आसान है जैसे अगर आपको यह दिया है ax plus d upon cx plus d तो आपको कुछ नहीं करना अगर range पूछा है ना तो range आप लिख दे belong to r सारे real values minus यह इनका ratio x के coefficient का ratio ठीक है तो आप यह linear upon linear का range ऐसे find कर सकते हैं इत्ता नोट करो अब linear upon linear के हम कुछ graphs देख लेते हैं ठीक है तो linear upon linear का graph अगर तुमको plot करना है तो तुमको इसके graph का idea होना चाहिए ठीक है तो इसका graph मैं बता देता हूँ y is equal to 1 by x का graph कैसा होता है ठीक है ऐसा होता है beauty versus brain का graph जैसे जैसे beauty बढ़ता है brain degrees होता है यह है y is equal to 1 by x का graph यह अभी याद कर लो बलकि अगर तुमने अगर calculus पढ़ा है तो तुमको पता होगा कि यह graph कैसे खीजा जा सकता है ठीक है अभी के लिए तुम इसको note कर सकते हो ठीक है यह x-axis है और यह y-axis है जीरो पे टच नहीं करता है कभी यह graph ठीक है तो कल को अगर मुझसे कोई पूछ है y is equal to 1 by x है इसका range बताओ तो एक तरह से ऐसा लिखा है 0 x plus 0 upon x plus 0 तो इसका range कैसे निकाल सकते हो y belong to all real minus 0 upon यहाँ पे 1 लिखा है 0 upon 1 का coefficient मतलब ratio जो की 0 आता है तो यह देखो सारे यह real values accept कर रहा है लेकिन 0 को छोड़ के ठीक है अच्छा यह तो हो गया इसका graph अच्छा अगर मैं तुम से बोलू कि अब इसका graph की जो y is equal to 1 upon x minus 1 ठीक है ऊपर y is equal to 1 by x चल रहा ठीक है तो अब इसका अगर तुमको कोई graph खीचने बोलेगा तो तुमको यह देखके नहीं लग रहा कि इस function में जो चीज x is equal to 0 पे हो रहा था वो इस जगे पे x is equal to 1 पे होगा ठीक है मेरे कहने का मतलब है कि y is equal to 1 by x एक function था ठीक है जब मैंने x1 रखा तो y 1 आया x2 रखा तो y half आया x3 रखा तो y 1 by 3 आया ठीक है इसमें देखो जब मैंने x को 2 रखा तब y 1 आया x को 3 रखा तो y 1 by 2 आया x को जब 4 रखा तब y 1 by 3 आया तो तुमको देखके ही पता चल रहा है ना इस पे जो x is equal to 1 पे हो रहा था वो यहाँ पे x is equal to 2 पे हो रहा है यहाँ पे x is equal to 1 पे y 1 आ रहा है यहाँ पे x is equal to 2 पे जो आउटपूट था यहाँ पे x is equal to 3 पे आ रहा है तो तुमको नहीं लग रहा है कि ग्राफ जो है वो right side थोड़ा जो है shift कर गया है तो मेरे कहने का मतलब है कि 1 by x का ग्राफ ऐसा था है ना y is equal to 1 by x अब क्यूंकि ग्राफ जो है right में थोड़ा सा खिसक गया है मतलब एक unit खिसक गया है देखो एक unit खिसक है ना जो 2 पे हो रहा था वो 3 पे हो रहा है जो 3 पे हो रहा था वो 4 पे हो रहा है तो तुम एक line यहाँ पे खीज लो x is equal to 1 है ना यह जो ग्राफ है इसको right में एक unit shift कर दो बस है ना तो ग्राफ आपका ऐसा बन जाएगा है ना पढ़ने वाले के लिए अगर आसान करना है तो आप इस point को भी बता दीजे कि यह कौन सा point है जैसे y is equal to 1 upon x minus 1 है ना तो जब x 0 रखेंगे तो यह minus 1 आएगा ठीक है यह आपका ग्राफ है अब इसमें भी देखो इसका भी जो range है वो है आर लेकिन 0 नहीं हो सकता है ना तो यह आपका ग्राफ हो गया इसका ठीक है अच्छा जो मैंने example लिया था है y is equal to 2x plus 5 upon x plus 1 का इसका ग्राफ कैसे खीचेंगे इसका ऐसे कीच सकता तुम जैसे लीनियर अपन लीनियर का गर ग्राफ कीचना है ना अच्छा उससे पहले रुको इसका ग्राफ कीचो y minus 1 is equal to 1 upon x minus 1 ठीक है तो अगर मैं इसको थोड़ा manipulate करूं तो यह ऐसा हो सकता है 1 upon x minus 1 plus 1 है ना तो इसको देखके क्या लगता है कि जो पिछला ग्राफ था वो तो था ही लेकिन उसमें जब 1 add कर देंगे मतलब ग्राफ जो है एक unit उपर खिसक जाएगा इसका यह मतलब है ना एक unit उपर खिसक जाएगा तो कुछ है नहीं इसको एक unit उपर खिसका दो ठीक है तो एक unit जब यह उपर चला जाएगा तो यह कुछ ऐसा दिखेगा देखो यह y-axis यह x-axis यह x is equal to 1 का line ठीक है क्योंकि ग्राफ जो है shift हुआ था यह देखो यहाँ पर shift हो गया था ना तो उसके लिए मैंने यह बना है x is equal to 1 और अब क्या करना है एक add कर देना है मतलब ग्राफ जो भी था उसको एक उपर कर दो तो जब एक उपर कर दोगे तो ग्राफ ऐसा आ जाएगा ना देखो यह y is equal to 1 का line है ठीक है पहले 0 को touch नहीं कर रहा था लेकिन अब क्योंकि उपर हो गया है ग्राफ थोड़ा सा यह मतलब एक unit उपर हो गया है तो पहले 0 को touch नहीं कर रहा था अब इसको touch नहीं करेगा वन को touch नहीं करेगा तो ग्राफ ऐसा आ जाएगा और यह origin से पास करेगा तुम put करके देख लो 0,0 इसको satisfy कर रहा है इस function को देखो तो ग्राफ ऐसा का ऐसा ही बन जाएगा ठीक है अच्छा अगर दिक्कत हो रहा ग्राफ खीचने में तो ऐसे देख लो कभी भी ऐसा दियाओ y-1 is equal to 1 upon x-1 है न तुम इसको 0 करो इसको 0 करो ठीक है तो y is equal to 1 आएगा x is equal to 1 आएगा यह दोनों लाइन खीच लो ठीक है दोनों लाइन खीच लिया और फिर यही ग्राफ बना दो ठीक है वैसे भी देख सकते हो प्रैक्टिस करोगे थोड़ा ग्राफ खीचने का तो आ जायेगा ठीक है और जब भी ग्राफ खीचो तो यह हमेशा पॉइंट दिखाओ कि अगर x-axis या y-axis को कट कर रहा है तो किस पॉइंट पर कर रहा है ठीक है अच्छा इसका ग्राफ खीचो अच्छा इसका रेंज अगर बताना होगा तो ग्राफ से कैसे बता सकते हो वाई बिलॉंग टू आर माइनस क्या वन वन पर कभी टच नहीं करेगा तुम यहां से भी देख सकते हो अगर इसको तुम लिखोगे तो एक्स अपॉन एक्स माइनस वन लिखा न तो इसका रेंज कैसे आगा वाई बिलॉंग टू-अर-माइनस यह वन पोन वन का रेश्णी 강 से भी दीख़ा है कि वन पर टच नहीं किया घ्राफ बागी हर जला जा रहा है अब इसका ग्राफ इसका रेंज कैसे आएगा इसका रेंज होगा वाई बिलॉंग टू आर माइनस तू है ना अब ग्राफ कैसे खीजेंगा इसका सबसे पहले तो जो डिनॉमिनेटर में है उसको नियूमिनेटर में क्रियेट करो तो मैंने ऐसा लिख दिया 5 को 2 2 प्लस 3 क्यूं लिखा क्यूंकि देखो इससे क्या नियूमिनेटर क्रियेट होगा ऐसा है तो यह हो गया 2 प्लस 3 अपॉन X प्लस 1 तो अब तुम लिख सकते हो Y माइनस 2 is equal to 3 अपॉन X प्लस 1 ठीक है अब क्या करो इसको 0 करो इसको 0 करो है ना इसको 0 करो गे तो X is equal to minus 1 आएगा Y is equal to 2 आएगा दोनों लाइन खीच दो Y is equal to 2 लाइन ऐसा खीच दिया मैंने और X is equal to minus 1 एसा खीच दिया मैंने ठीक है और बस वही यह यह आपका शिफ्टेड ओरीजिन हो गया कोडिनेट जोमेट्री अगर तुम पढ़ लोगे तो तुम्हें और आईडिया आ जाएगा कि यह शिफ्टिंग ओफ ओरीजिन कैसे करते हैं कि ठीक है और अब ग्राफ प्लॉट कर दो ऐसा है कि यह ना यह पॉइंट बता दो कितना है यह पॉइंट कैसे आएगा एक्स जब 0 रखोगे तो 5 आएगा यह पॉइंट कैसे आएगा जब य को 0 रखोगे ऐसा है ना 2 प्लस y-2 is equal to 3 upon x plus 1 है ना तो y को जब 0 रखोगे तो minus 2 is equal to 3 upon x plus 1 है ना तो एक्स आपके पास minus 5 by 2 आजाएगा तो यह पॉइंट कॉमा जीरो है और यह 0,5 ठीक है तो यह इसका ग्राफ हो जाएगा ग्राफ से भी तुम देख सकते हो रेंज ठीक है हाँ एएसा ठीक है ओए ऐसा आप linear up on linear का आप रेंज ब का सकते हैं लेकिन ग्राफ घीशना भी आना साधेख सादी तो कलो तो सीखना ही आना तुम तो कमें भी आएगा आई है ठीक है तो 12 अभी अभी के लिए ग्राफ खीचना छोड़ भी सकते हो ठीक है क्योंकि 11 में तो मतलब जेंडरली रेंज ही पूछता है तो तो देखके ही बता सकता है इंसान और ग्राफ 12 में भी आएगा तो 12 में सीख सकते हो लेकिन अभी थोड़ा आइडिया क्यात्र रेंघ साहते हैं अंभी अग्याट्रेंट पर chapel अते क्वाड कोडूट टिक पादेंग प्रह्यूप पर नर्टीश करेंज फइंड करना नथो तो क्या से फांट करेंगे है तो एक ऐग्सामपल से इसको समझतें एक is equal to x square minus x plus 1 upon x square plus x plus 1 ठीक है तो इसका कुछ fixed steps रहता है range find करने का ठीक है वो आपको follow करने answer आ जायागा बहुत आसान रहता है of course x is real है ना तो सबसे पहला step रहता है step 1 check for common roots चेक करो क्या common roots है इन दोनों quadratic में नहीं है root ही नहीं है ना real तो common root नहीं है common root नहीं है ठीक है तो अगर यह यह चीज true निकलता है तो आपको step 2 पर जाना है step 2 कहता है कि क्रॉस मुल्टिप्लाइब and make quadratic in x मेरे कहने का मतलब है क्रॉस मुल्टिप्लाइब कर लो तो मैं डारेक्ट लिग देता हूं क्रॉस मुल्टिप्लाइब करेंगे और हर चीज को लेफ्ट हैंड साइड आप ले आएंगे तो आपके पास कुछ ऐसा बनेगा ठीक है यह बन गया अब तुम देखो तुम जैसे जैसे x को real मतलब x real रखते जाओगे तुमको y मिलता जाएगा मतलब तुम x रखते गए रखते गए रखते गए y मिलता गया ठीक है इसका क्या मतलब है this quadratic is true for many pair of x and y है ना तुम जैसे इसमें ऊपर वाले में x रखो के y मिलेगा तो ऐसे बहुत सारे x इसको satisfy करेंगे ना और x, y बहुत सारे pair satisfy करेंगे इसको है ना और x real भी है x अगर real है और वो इस equation को satisfy कर रहा है इसका क्या मतलब है इसका discriminant greater than equal to 0 होना चीए है ना तो step 3 यह है कि यह condition लगा दो है ना तो यह condition इसमें लगाओ तो यह हो जाएगा y माइन इसका discriminant 0 करो तो b square minus 4 ac ठीक है तो इसको अब लिख लो y plus 1 plus 2y minus 2 into y plus 1 ठीक है तो यहां से आपके पास आ जाएगा y का range मतलब y का value आ जाएगा 1 by 3 से 3 तो यह आप लेकिन यह तो आ गया लेकिन आप जब मैंने बोला ना कि cross multiply and make quadratic in x और यह कर दिया यह तुम कब कर सकते हो step 3 कब कर सकते हो जब यह जो equation है असली में quadratic हो यह quadratic कब होगा जब y not equal to 1 होगा तब यह यह डी greater than equal to 0 कर सकते हो ना जब इसका leading coefficient 0 ना हो है ना तो अब तुम देखो यहां तो 1 आ रहा है ना तो अगर तुमने d greater than equal to 0 से कुछ result पर आये तो उसमें वो y भी आ जाएंगे जो की नहीं आने चाहिए थे y is equal to 1 के लिए तो इसका leading coefficient 0 जाएगा ना उसके लिए तो यह condition लगाना गलत बात है है ना तो यह वाय आ गया लेकिन फिर आपको check करना पड़ेगा यह वाय किन के लिए है सब ही वाय मतलब यह वाय मेरे कहने का मतलब है कि देखो डी greater than equal to 0 कब लगा लगा लगाते है जब quadratic जब quadratic हो लेकिन यह quadratic कब quadratic होगा जब वाय माइनस 1 नॉन 0 होगा मतलब वाय not equal to 1 होगा है ना तो आपको वाय is equal to 1 के लिए चेक करना पड़ेगा क्या x exist करता है तो चेक करो y is equal to 1 जब put करोगे तो x 0 आ जाएगा जब y को 1 put करोगे तो x 0 आ जाएगा इसका क्या मतलब है मैंने y 1 रखा और x एक real number आ गया मतलब x एक real आ गया मतलब y is equal to 1 exist करता है तो y is equal to 1 भी accept हो जाएगा तो यह आपका final answer है ठीक है नोट कर लो next example लेते हैं next problem पर आते हैं ठीक है step 1 क्या था check for common roots तो सबसे पहले तो देखो यह factorize हो जाएगा x-3 और x-1 ठीक है यह भी factorize हो जाएगा x-3 और x-2 ठीक है अब इसको तुम cross कर सकते हो cross कर दिया लेकिन कब कर सकते हो जब x not equal to 3 होगा तभी cross कर सकते हो है ना तो यह हमने cross कर दिया तो वाय आपके पास क्या बन गया वाय बन गया x-1 अपॉन x-2 और all x in real लेकिन x को आप 3 नहीं रख सकते और 2 नहीं रख सकते 2 इसलिए नहीं रख सकते अब इसका range तो हमें पता है which is equal to this range पता ना इसका range क्या हो जागा oriented कोफिशेंट का SEO फॉरेशियो,ν कॉमा अल्फा भी आगा है ड्हेकिन आपर यहां पे दो वैल्यों weoleश होंगी क्यों दो वैल्यों एक्स्क्Jackmasgal कि दो Y माइनस 4 आपन X माइनस 2 यह न सकते तब X को तुम 3 रंख नहीं सकते तहीं कुछ difficult तो आएगा न है इसका तो जब taşीन रखोगे थो Y is equal to 2 आएगा लेकिन Y is equal to to हो नहीं सकता कि नहीं हो सकता कि दो तब आएगा जब X को तुम टीन रखोगी लेकिन तीन तो ढוח नहीं सकते है ना इसलिए y is equal to 2 भी reject हो जाएगा तो अलफा का value 2 आ जाएगा तो आप इसका range बोल सकते हैं यह y belong to r minus here 1,2 ठीक है नोट कर लो next problem लेते हैं अगला problem लेते हैं y अगर आपके पास x square plus x plus 3 दिया हो upon x square plus x plus 1 step 1 common roots find करो नहीं है यहना obviously x real है तो अब quadratic बनाओ तो मैं direct लिक देता हूँ यह quadratic है x में ठीक है अब यह true है यह relation for some x, y तो इसका discriminant greater than equal to 0 कर दो ठीक है ध्यान रहे y not equal to 1 है आप यह condition तभी लगा सकते हैं जब यह leading option 0 ना हो तो y not equal to 1 मैं लेके चल रहा हूं है यह ना अब इसमें लगाओ यह यह हो गया अब y minus 1 common ले लो तो y minus 1 यहां से आगया minus 4y plus 12 यह ना सही लिखा है यह हो जाएगा y minus 1 यह हो जाएगा 3y minus 11 यह ना तो आपके पास यहां से y कितना आ जाएगा 1 से 11 by 3 यह ना यह आ जाएगा लेकिन आपने जब condition लगाई तब यह condition था मतलब जब d greater than equal to 0 तब ही लगा सकते हो जब leading coefficient non-zero तो यहां से आपको 1 exclude करना पड़ेगा ठीक है यह close bracket close bracket नहीं आएगा open bracket आएगा ठीक है अब y equal to 1 के लिए चेक करो क्या x real आ रहा है तो y equal to 1 के लिए हमने चेक किया x आ रहा है कि नहीं x square plus x plus 3 upon x square plus x plus 1 cross multiply किया तो x square plus x plus 1 equal to x square plus x plus 3 तो यहां से आपके पास relation आ गया 1 is equal to 3 जो की rubbish है तो कोई x नहीं आया मतलब y is equal to 1 except नहीं होगा तो इसका range हो जाएगा 1 से 11 by 3 ठीक है सवाल में यह पूछा जा सकता था y में कौन से element होगे जो इंटीजर है तो कौन कौन से इंटीजर है इस सेट में 2 है 3 है तो दो इंटीजर आ गए अब किसी ने अगर वन नहीं हटाया होगा तो 123 करके आ जाएगा तो उसका अंसर गलत हो जाएगा तो इसलिए ध्यान रखो इसमें कि रेंज कैसे निकाला जाता है ठीक है नोट करो इतना अच्छा एक बात बदाता हूं मैं ठीक है वो आगे भी आएगा लोकेशन ओफ रूट्स नाम कार्टिकल है उसमें जिसे दो नंबर दिया ना अलफा कॉमा बीटा ठीक है और एक क्वाड्रेटिक एक्वेशन है क्यू एक्स ठीक है तो अगर अलफा यहां है बीटा यहां है दो नंबर ठीक है क्वाड्रेटिक का ग्राफ ऐसा जा रहा है है ना इसका क्या मतलब है exactly one root of qx is in alpha, beta मतलब alpha, beta के interval के बीच में qx का एक root लाए कर रहा है तो इसका condition क्या होता है इसका condition होता है q alpha into q beta ठीक है q alpha कुछ positive value और q beta कुछ negative value ठीक है this must be negative यह ना this is sufficient condition ठीक है exactly one root of qx is in alpha, beta इसका condition क्या है यह condition ठीक है इत्ता note करो ठीक है अगर तुमको कल को दिया है function को जैसा दिया है q1 x upon q2 x है ना चाहां पर दोनो quadratic है quadratic upon quadratic तो इसका range for fx to be r मतलब अगर इसका range all real है मतलब minus infinity सब प्लस infinity है तो यह तब ही possible है जब कि इसका इसका एक root के बीच में लाए करें मेरे कहने का मतलब है कि मेरे कहने का मतलब है कि एक क्यू बन एकक्स है इसका graph कुछ ऐसा बनेगा ठीक है तो इसका रूट में मान लेता हूँ अलफा कॉमा बीटा अब इसका रूट में मान लेता हूँ गामा कॉमा डेल्टा ठीक है है ना तो मैं ये कह रहा हूँ कि इसका रेंज आर तभी आएगा all real तभी आएगा जब ये q1x बना लिया मैंने जब Q1 X का एक रूट Q2 X के दोनों रूट के बीच आ है और एक ही रूट होना चाहिए मतलब ऐसा होना चाहिए और वाइस वर्षा मतलब ऐसा भी हो सकता है कि Q2 X का एक रूट Q1 X के दोनों रूट के बीच में हो और अब exactly one रूट होना चाहिए तो इसको अगर words में लिखना हो, तो तुम ऐसे लिख सकते हो, कि exactly, for fx to be r, exactly one root, exactly, exactly one root of q1x, must lie between both roots of q2x, या इसका उल्टा, ठीक है, और एक बात, अगर कुछ linear हो, fx मान लो, कुछ linear हो, linear, upon quadratic qx, linear को मैं lx मान लेता हूँ, तो linear कुछ ऐसा होगा, x minus alpha, यह एक linear है, तो इसका range अगर r करना है, अगर इसका range r होगा, इसका मतलब है कि जो alpha है न, alpha, जो linear का, देखो, linear function का तो root हो गाई, तो linear का जो root है, alpha, alpha, must lie between the roots of qx, समझ गया, अब qx अगर ऐसा बन रहा तो ऐसा होना चाहिए, alpha दोनों root के बीच में लाए कर जाए, इसका necessary sufficient condition क्या होता है, इसका sufficient condition होता है, q of alpha must be negative, यह तो तब जब qx जो है mouth opening upward बने, अगर qx mouth opening downward बनेगा, तब इसका condition q alpha is positive, ठीक है, जैसे अगर इसका example लेना हो, तो आप ऐसा ले सकते हैं कि y is equal to x minus 2, x plus 1, और x into x plus 3, यह q1 x मान लो, यह q2 x मान लो, तो q1 x का अगर तुम graph खीचोगे, तो 2 यहाँ पे, minus 1 यहाँ पे, ठीक है, तो graph कुछ ऐसा बन जाएगा, है ना, यह दो root आगा है, और इसका जब root खीचोगे, तो एक तो 0 आएगा, और एक minus 3 आएगा, तो दिख रहा है ना, कि जो, जो quadratic है, q2 x जो quadratic है, जिसके roots है, 0 और minus 3, उसके बीच में केवल एक root लाए कर रहा है, q1 x का, और ऐसा भी देख सकते हो, कि जो q1 x का एक root है, मतलब q2 x का जो एक root है, 0, वो q1 x के दोनो root में contain हो रहा है, ठीक है, तो इसका range ना, आ रहाएगा, ठीक है, note करो, बुछ problem लेते हैं इस पर, तो problem है, if the expression y is equal to x minus alpha upon x square minus 4x plus alpha, assumes all real values, find alpha, तो जैसा कि मैंने बता था, linear upon quadratic है, तो इसका solution देखते हैं, कि मैंने बताया था कि ये linear upon quadratic है, तो मैंने क्या बताया था, कि जो linear का root है, x is equal to alpha है, ये जो है, quadratic के दोनों root के बीच लाए करना चीए, मतलब कुछ ऐसा है, quadratic का कुछ ऐसा graph बनेगा, ठीक है, और जो alpha है, वो बीच में लाए करना चीए, इसका क्या condition है, इसको अगर मैं qx बोल दूँ, नीचे वाले को, q of alpha must be negative, ये sufficient condition है, ठीक है, तब इसमें ये condition लगा दो, तो जब लगा होगे, तो alpha रखो इसमें, तो alpha square minus 4 alpha, plus alpha must be negative, है ना, तो alpha square minus 3, alpha must be negative, तो alpha, alpha minus 3, must be negative, अलफा आपके पास आगया है, 0 से 3, ये आपका अंसर है, नोट कर लीजे, next problem लेते हैं, अगला problem है, fx दे रखा है, और बताया गया है कि ये, all real values लेता है, मतलब इसका range, जो है, वो all real है, तो a find करना है, अच्छा, ऐसे problem को कैसे करते हैं, देखो, सबसे पहले तो जो denominator में ना, उसको create कर लो उपर, ठीक है, और अब, denominator को लिख लिए numerator में, अब numerator create करो, ठीक है, ऐसे लिख सकता हूँ मैं numerator को, अपन, x square plus 4x plus 3 है, ठीक, तो fx आपके पास आजाएगा, 1 minus, ठीक है, अब यह all real है, है ना, तुम खुद सोचो, अगर fx all real है, तो, यह all real का आएगा, जब इतना हिस्सा, इतना जो हिस्सा है, वो all real आए, है ना, यार अगर देखो, ऐसा समझो, कि, fx all real है, ठीक है, तो, इस 1 को ना, वहाँ ले आओ, तो, fx minus 1 भी all real होगा, fx minus 1 अगर all real होगा, तो, 1 minus fx भी तो all real होगा, तो, 1 minus fx जब तुम निकालोगे, 1 minus fx, तो, क्या आएगा, 2 times of x plus a, अपन, x square plus 4x, plus 3 है, यह आएगा ना, यह all real है, यह all real है, तो, यह बन गया ना, linear upon quadratic, तो, इसका क्या condition था, कि, linear का जो root है, जो इस case में, x is equal to minus a है, वो क्या होना चाहिए, अगर quadratic में, तुम minus a रखोगे, तो, वो negative आना चाहिए, तो, इसमें, minus a put करो, तो, आपके पास inequality क्या बनेगी, a square minus 4a, plus 3a, must be less than 0, तो, a square minus a, less than 0, तो, a, a minus 1, less than 0, तो, आपके पास, a आ जायेगा, 0 से 1, यह आपका answer है, note कर लो, next problem लेते हैं, अगला सवाल, y यह दे रखा है, और यह all real है, इसका range, a find करना है, तो, again, इसको, वही approach, numerator में, denominator create करो, तो, मैंने, यह लिख लिया, ठीक है, अब मैंने, मैंने, denominator लिख लिया, numerator में, अब मैं numerator, जो actual है, उसको create करें, गोशिश करूँगा, तो, x square का coefficient, a, x, a है, तो, वह मैंच हो गया, minus 7x, तो ही, ठीक है, उसका जरूवत नहीं है, ठीक है, ठीक है, ऐसा में लिख सकता, अउनियूमरेटर को, यह ना, और 5x square, minus 7x, plus a, this is real, ठीक है, तो, यह हो जाएगा, y is equal to, 1 plus, a minus 5, रे, x square minus 1, अब उन, 5x square, minus 7x, plus a, ठीक है, this is r, this belong to r, अब, अगर, y belong to r है, तो, y minus 1 भी, r के बराबर होगा, इसका मतलब, y minus 1, इसका मतलब, a minus 5, into, x square minus 1, upon, 5x square, minus 7x, plus a, यह भी r के बराबर होगा, अब यह क्या है, यह q1x है, और यह q2x है, अब मैंने बताया था, कि इसका exactly, एक root, इसके बीच लाए करना चाहिए, मतलब, q1x का exactly one root, should lie between, both the roots of q2x, या उल्टा, इसका exactly one root, q2x का, q1x के दोनों root के बीच में, लाए करना चाहिए, ठीक है, तो, तुम खुद सोचो, root निकालना कि इसका आसान है, इसका root निकालना आसान है न, तो, जो graph बन रहा होगा, ऐसा बन रहा होगा, जैसे, यह मान लो, यह 5x square, minus 7x, plus a का graph, तो, इसका exactly एक root, जो कि, एक होगा one, और एक होगा minus one, एसा graph बनना चाहिए, यह ऐसा graph भी बन सकता है, कि, ठीक है, यह x-axis है, एक graph तो बन सकता है, minus one, ठीक है, इसका exactly एक root, q2x सा exactly एक root, q1x के दोनों root के बीच में लाए कर गया न, यह ऐसा भी कर सकते हो, कि, यह minus one, one था न, एसा कर सकते हो, यह minus one हो, यह one हो, इसमें भी तो देखो, q2x का exactly एक root, q2x का exactly एक root, q1x के दोनों root के बीच में लाए कर गया, तो इसका condition मैंने क्या बताया था, q2 of one, into q2 of minus one, must be negative, लगा दो यह condition, ठीक है, तो condition लगा हो, तो q2 में one करो, plug-in, तो one रखोगे, तो यह a minus two बनेगा, और minus one जब put करोगे, तो यह कितना बन जाएगा, 12 बन जाएगा, तो a आपके पास, कितना आ जाएगा, minus 12 से two, यह आप का अंसर है, note कर लो, आगे कुछ problems करते हैं, ठीक है, पहला problem देखो, if range of fx, fx जो है, वे दे रखा है, इसका रेंज दे रखा है, minus five से four, find a and b, given that a, b, belong to natural number, ठीक है, अब देखो, common root तो आएंगे नहीं, क्यों नहीं common root आ सकते, मैं देख स्टेप बन बता था न, common root चेक करो, common root, इसका, इसलिए नहीं आएगा, क्योंकि देखो, नीचे वाले का, जो है, नीचे वाले का root नहीं है, अगर common root हुआ होगा, तो दोनों root common हुआ होगे, और अगर दोनों root common होगा है, मतलब equation सेम आ गई, equation सेम आ गई, तो output केवल one ही आएगा, है ना, range फिर one ही आएगी, यह range नहीं आएगी, मतलब common root तो नहीं है, तो आप वो फंडा लगा सकते हैं, कि cross multiply करके quadratic बनाना, ठीक है, इसको y मैंने मान लिया, और quadratic बना लिया, ठीक है, तो आप जब quadratic बनाएंगे, तो कुछ ऐसा बनेगा, y minus 1 x square, 2y plus 2y, minus a into x, plus 3y minus b, यह ना, since x is real, इसका discriminant आप क्या कर सकते हैं, greater than, equal to 0 कर सकते हैं, है ना, कर दीज़े, 2y minus a, ठीक है, तो यह 4y square, plus a square, minus 4 a y आ गया, और यह minus 4, 3y square, minus b y, minus 3y, plus b, तो यह कितना हो गया, 8y square, वहां ले गया मैं, ठीक है, तो यह 12, minus 4, 8 हो गया, ठीक है, अगर अगर मैं, y का कोफिशेंट देखू, तो, y का कोफिशेंट, इसको अच्छे से लिख लेका है, minus, plus a square, minus 4 a y, plus 4 b y, plus 12 y, minus 4 b, ऐसा हो गया, ठीक है, 8y square, plus, y का कोफिशेंट क्या होगा, वहां ले गया में, ठीक है, y का कोफिशेंट हो जाएगा, 4 a, minus 4 b, ठीक है, minus 12, अच्छे से लिख लोगा, है ना, और यह क्या हो जाएगा, 4 b, minus a square, ठीक है, y square, plus, a by 2, minus b by 2, minus 3 by 2, y, plus, b by 2, minus a square by 8, ठीक है, अब उसने क्या बोल रखा है, कि y जो है, वो, minus 5 से 4 के बीच में लाये करता है, हमारी inequality यह आती है, और इसका solution होना चाहिए, इसका, इस inequality का solution होना चाहिए, यह, अब तुम खुद सोचो, यह solution कब आएगा, जब equation कुछ ऐसी बनी होगी, यह inequality का ही तो यह solution है, तो inequality ऐसी बनी होगी, तब तो आया होगा यह solution, तो अगर मैं इस inequality को देखूँ, और इस inequality को देखूँ, तो यह दोनों ही inequality सेम है, इसको देखो, तो यह आएगा, Y square, Y square, plus Y, minus 20, यह inequality, यह inequality, और यह inequality सेम है, सेम है, तो compare किया जा सकता है, तो compare करो, ratio low coefficient का, तो 1 upon 1 is equal to A by 2, minus B by 2, minus 3 by 2, upon 1, बराबर, B by 2 minus A square by 8, is equal to minus 20, तो यहां से आपके पास आगया, A minus B, एक सगेंड, is equal to 5, इस relations है, यह इस relations है, तो यह 1, और यह आपके पास आगया, 4B minus A square, बराबर, कितना, minus 160, ठीक है इतना, अब एक काम करो, यह दे रखा है न, तो इसमें, A का value, substitute कर दो, 5 plus B, तो 4B minus, 5 plus B का whole square, is equal to minus 160, आगया, तो आपके पास आजाएगा, B square, ठीक है, और minus 10B minus 6B, ठीक है, 25 और यह हो जाएगा, plus 185, is equal to 0, ठीक है, अब इसको split करो, यह कितने में split होगा, अच्छा, यह solve करने में, थोड़ा mistake कर दिया रहे, ठीक है, तो आएगा आपका 4B, minus B square, minus 25, ठीक है, minus 10B, is equal to minus 160, अगर मैं सब, 4B आएगा, सब वहाँ ले जाओ, तो B square बन जाएगा, और यह, plus 6B बन जाएगा, है ना, minus 135 बन जाएगा, तो यह 15 और 9 में split हो जाएगा, तो B minus 15, sorry, plus 15 और, B minus 9 में split हो गया, तो B आपके पास, 9 आजाएगा, और minus 15 आजाएगा, अब B is equal to 9 ले ले लेंगे, minus 15 रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि उपर दिया है, देखो, A, B natural number है, तो natural number तो 9 है, तो B 9 आजाएगा, B 9 आजाएगा, तो अब, B अगर 9 आजाएगा, तो A 14 आजाएगा, पहले relation में लिख दो, तो A 14 आजाएगा आपके पास, तो A, B आपका आजाएगा, 14, 9 ठीक है, नोट कर लो, next problem लेते हैं, next problem लेते हैं, हाँ, तो next problem लेते हैं, if x square minus x plus p into 11 y square minus 4 y plus 2 is equal to 9 by 2, has exactly one ordered pair x, y then find p, ठीक है, बहुत बहुत बढ़िया problem है, ठीक है, तो यह ऐसे होगा, देखो, इसको न whole square के term में लिखो, क्या बोल रहा हूँ मैं, ऐसा, जो x इसको, अंदर वाले को ऐसा लिखो, यह create कर लिया, plus p minus 1 by 4, पहले वाले term को ऐसा लिखा दा सकता है न, x minus half का whole square plus p minus 1 by 4, इसको expand करो, तो 1 by 4 कट जाएगा, p बजेगा के वाल, और वो तो है, 11 बाहर ले लो, तो y square minus 4 by 11, plus 2 by 11 हो जाएगा, ठीक है, 11 बाहर ले लिया, और 4 by 11 बना, तो यह जरूर इसका कुछ बनाओगा, होल स्कुरर, ठीक है, तो 4 by 11, तो यह आपके पास आ गया, minus 4 by 11 बन गया, ठीक है, y square भी बन गया, और constant term आ जाएगा, आपका, 18 अपन 121, है ना, 22 by 2, 2 बटा गया रहा, आप ऐसा लिख सकते हैं, इसको, exactly one ordered pair का क्या मतलब है, कि मतलब, एक लौता x, y लाए करेगा, मतलब इसमें, एक लौता x, y satisfy करेगा, तो अगर तुम थोड़ा सो सोचो, तो, x को ना, half होना पड़ेगा, और y is equal to, y को 2 by 11 होना पड़ेगा, मेरे कहने का मतलब, इसको 0 होना पड़ेगा, तभी, exactly one ordered pair आएगा, क्योंकि देखो, मैं तुम्हें बताता हूँ, अगर ये non-0 हुआ, मान लो, x minus half का whole square, अगर कुछ k हुआ, non-0 हुआ, तो, x minus half, और साथ-साथ, y minus 2 by 11 का whole square, कुछ p हुआ, मान लो, p नहीं, p तो use किया है नोंने, q मान लो, तो, x minus half, half plus minus root के आ जाएगा, तो, x के आ जाएगा, half plus minus root के, यहाँ पर क्या आ जाएगा, y आ जाएगा, 2 by 11 plus minus root q आ जाएगा, तो, y के आपके पास, दो options आ जाएगा, बनल, x के दो options आ जाएगा, y के भी दो options आ जाएगा, तो, total combination कित्ते, create हो जाएगे, 4 total combination, create हो जाएगे, x, y के, लेकिन यहाँ तो, exactly one ordered pair बोला है, तो, अगर, exactly, एक ही ordered pair है, तो, इनको zero होना पड़ेगा, किमकि अगर zero नहीं हुआ, तो, बहुत सारे आ जाएगे ना, ordered pair, तो, इस theory से आप क्या सकते हैं, कि, इनको zero ना पड़ेगा, तो, इनको zero कर दो, ठीक है, zero कर दो मतलब, इन्हें हटा दो, इन्हें हटा दिया मैंने, तो, आपके पास equation आ गया, 11 into P minus 1 by 4, into 18 by 121, is equal to 9 by 2, 11 से 11 गया, 9 से ये 2 गया, 4, 11 बटा 4, प्लस P, आपके पास 3 आ गया, 3 आपका answer है, ठीक है, note कर लो, next problem लेते हैं, let F be, R, मतलब, ये थोड़ा function का language हो गया, ठीक है, 12th class का है, तो, अगर नहीं आता हो, छोड़ सकते हो, ये सवाल, ठीक है, कहने का मतलब है, कि, ये जो है न, ये domain है, domain कहलाता है, क्या-क्या x आप रख सकते हैं, ठीक है, और इसको बोलते है, co-domain, ठीक है, fx ये दे रखा है, p greater than equal to 0, दे रखा है, is onto, ये function onto है, onto तब होता है, जब co-domain बराबर range हो, ठीक है, तो एक तरह से कह रहा है, कि, कि इसका domain जो है, domain जो है, f, वो है, r- minus 1, k, ठीक है, और range जो है, वो है, r minus, alpha, beta, ठीक है, ये domain दे रखी है, range दे रखी है, तो हमें, alpha plus beta find करना है, if, k minus 1 से 1 के बीच में हो, दूसरा condition, अगर k, 1 से 3 के बीच में हो, तो पहले के लिए, मतलब, solve करते हैं, पहले के लिए छोड़ो, ऐसे ही, fx, हमने लिखा है, 2x minus 1 into, 2x square minus 4px, plus p cube, upon x plus 1, x square minus p square x, plus p square, ठीक, अब तुम देखो, domain में से न, दो element गायब हैं, बस, अब, domain में से, तुम सब रख सकते हो, x belong to r है, लेकिन सिर्फ दो values नहीं रख सकते हैं, minus 1 और k, minus 1 क्यों नहीं रख सकते हैं, क्योंकि minus 1 रख दोगे, तो ये factor 0 बना देगा, और denominator 0 हो जाता है, तो function undefined होता है, दूसरा क्या दे रखा है, k, है न, k exclude किया है, तो तुम खुद सोचो, x square minus p square, x plus p square, जो है, या तो इस form का रहा होगा, या, इस form का रहा होगा, क्यूंकि देखो, अगर ये perfect square हुआ, ये, perfect square रहा, तो उसको इसका perfect square होना पड़ेगा, तब तो k को exclude कर पाएंगे हम, है न, या, इस form का रहा, इस form का रहा, तो x plus 1 तो आई जाएगा, जिसको हम exclude कर चुके हैं, minus 1, और एक k को exclude कर देंगे, 0 बन जाएगा, न, ये, मेरे कहने का मतलब है, या तो ये x minus k का whole square रहा होगा, या ये इस form का होगा, जिसमें minus 1 जो है, इसका linear का, और इसका common root हो, minus 1, क्यूंकि देखो, अगर ये किसी और form का हुआ, x square minus p square x, plus p square, अगर इस type का हुआ, x minus k, और x minus p, where k and p are distinct, तो domain में से, हमें minus 1 तो हटा नहीं पड़ेगा, क्यूंकि वो तो ये 0 बन जाएगा, k भी हटाना पड़ेगा, और साथ में p भी हटाना पड़ेगा, लेकिन उसने देखो, p को नहीं हटाया है, उसने सिर्फ k को ही हटाया है, तो मतलब जो quadratic है, उसको इन दो form में ही रहना पड़ेगा, ठीक है, तो case 1 में लेता हूं, x square minus p square x, plus p square, is of the form x minus k, into x plus 1, ठीक है, तो अगर तुम इसको देखो, तो इसका root क्या है, इसका root minus 1 है, x is equal to minus 1, इसका root भी x is equal to minus 1 रहा होगा, तो minus 1 इसमें put करो, तो 1 plus p square plus p square, 0 आना चाहिए, लेकिन ये तो, गलत बात है, है ना, क्योंकि, ये कभी 0 के बराबर हो नहीं सकता, क्योंकि square है, sum of squares है, ठीक है, तो ये case reject हो गया, ठीक है, reject, case 2, x minus p square, x plus p square, must be, sum perfect square, अगर ये perfect square है, तो perfect square कभ होता है, जब इसका discriminant 0 हो, तो discriminant 0 कर दो, तो p आपके पास 0 या 2 आ जाएगा, रोगो, p square common ले लो, तो p square minus 4, जीरो हो गया, तो p आपके पास 0 आ गया, एक बार, एक बार 2 आ गया, एक बार minus 2 आ गया, ठीक है, ठीक है, पी का ये 3 value आ गया, लेकिन अब तुम ध्यान से देखो, तो p उसने दे रखा है, greater than equal to 0, है ना, तो p is equal to minus 2 आ आ आप reject कर देंगे, ठीक है, तो p की हमर पास 2 value आई, ठीक है, अब case 1, p is equal to 0 के लिए हम solve करते है, p is equal to 0 के लिए, fx क्या बन जाएगा, तो मैं इसको copy कर लेता हूँ, copy, ठीक है, p is equal to 0 के लिए, fx क्या बनेगा, p 0 रखो तो, 2x minus 1, upon x plus 1 तो बन ही गया, अब p is equal to 0 के लिए बनेगा, 2x square upon x square, ठीक है, अब इसका अगर range find करो तुम, p is equal to 0 के लिए यह आ गया न, तो domain क्या लिखोगे इसका, domain क्या लिखोगे, all real minus, क्या नहीं हो सकता, minus 1, 0 नहीं हो सकता, minus 1 नहीं रख सकते और 0 नहीं रख सकते, तो यहां से k का value 0 आ गया, है न, क्यूंकि यह दे रखा है न, minus 1, k, तो minus 1, k हमने निकाला, minus 1, 0, तो k 0 आ गया, k 0 आ गया, ठीक है, अब इसका अगर range निकालना हो, तो कैसे निकालोगे, इसको काट दो, given that x not equal to 0 है, इसको काट दिया, तो यह linear upon linear बन गया, अब इसका range निकालना होगा, तो linear upon linear का range क्या होगा, r minus coefficient का ratio, x के coefficient का ratio, तो f 4 आ जाएगा, comma, 0 काटा, 0 पे इसका क्या output है, इसका 0 पे output देखो, तो minus 2 है, इसका range यह आ जाएगा, ठीक है, range of f is this, r minus this and this, तो जब k 0 है, तो range क्या है, यह, when k is 0, then range of f is, r minus, कितना आया था, 4 से minus 2, 4 से minus 2, और तुम देखान से देखो, range यह दे रखा है, alpha, beta compare कर लो, 4 और minus 2 आया, तो alpha प्लस beta, इस case में क्या आएगा, first के लिए, alpha प्लस beta कितना आजाएगा, 2 आजाएगा, ठीक है, तो यह तो case 1 हो गया, जब p 0 था, अब p is equal to 2 के लिए निकालते है, आजाएगा, 2 x minus 1, अपन x plus 1, इंटू, 2, 2 x square minus 8 x plus 8, अपन x square minus, अपना 4 p, प्लस p square आजाएगा, sorry, प्लस 4 x, प्लस 4, ठीक है, इसको तुम लेख सकते हैं, 2 times of 2 x minus 1, यह split हो रहा है क्या, x minus 2 का whole square बन जाएगा न, हाँ, और यह बन जाएगा, x plus 1 और, x minus 2 का whole square, तो domain जब निकालोगे, तो आजाएगा, all real minus, minus 1, 2, तो इस case में, k2 आगया, तो k जब 2 आएगा, तो वो कौन सा bit है, वो second bit है, देखो, k2, तो second bit के लिए, अब निकालते हैं, तो जब तुम range निकालोगे, इसको cancel कर दो, given that, x not equal to 2 है, linear upon linear आगया, तो आज, r minus, 4 आगया, लेकिन, 2 cancel किये थे, 2 पे इसका output देखो, तो एक इत्ता आजाएगा, 2 into 2 पे इसका output होगा, 4 minus 1, 3, और ये 2, 3, तो 2 आजाएगा, तो 2, तो ये आपका range आजाएगा, और ये alpha है, ये beta है, तो alpha plus beta आपके पास, यहाँ पे 6 आजाएगा, ठीक है, नोट कर लो, और इस lecture को यहीं end करते हैं, ठीक है, इस lecture को फिर से देखना, है ना, क्योंकि इसमें कुछ-कुछ, अच्छे-अच्छे problems भी कराएँ हैं, है ना, बाई,